तोहाना के नागरिक अस्पताल में फिल से अधार काड बनने शुरू हो गए हैं लगबग चार महीने के बाद अक्टूबर महीने में दोबारा अधार काड बनने शुरू हुए बात अगर इसी अक्टूबर महा की करे तो अधार काड सेंटर में 470 लोगों के अधार काड बनाये जा चुके हैं यहां सेंटर के संचाला गुर्परित मुगरिया ने अधार काड से जुड़ी और भी कई जानकारियां दी नागरिक अश्पताल में स्थापित इस अधार काड सेंटर पर शेहर वासियों और ग्राम वासियों को सरकारी शुल्क पर ही सुविधाएं उपलब्द करवाई जा रही है उन्होंने बताया कि यदि कोई व्यक्ति अधार काड में अपना मुबाइल नंबर अपडेट करव अधार काड यहां पर श्ब्राई बनते हैं आपर जो बच्चे पैदा होते हैं उनके अधार काड बना जाते हैं और बाहर से बीथ जितनी कवे बबलिक आप पब्लिक है या कोई बाहर से All India Over, उनके पास ID हो, कहीं भी जाके अधार कार्ड बना सकता है, और यहां भी अधार कार्ड बना सकता है, और यहां 470 अधार कार्ड इस महां बने हैं, और आगे से इसलिए कम है यह, क्योंकि यहां पर पता नहीं था, पिछले करोना के कारण, और उससे पहले भी कुछ, किसी क सुविधाओं का लाव ले, पबलिक यहां पे आएं, अधार कार्ड अपडेट करवाएं, जो कि यहां पे अधार कार्ड अपडेट की फीस है, जो अकेला मोबाइल नंबर अठीक करवाना है, तो उसकी 50 अपडेट करवानी है, जो कि फोटो बदलवानी होती है, कि फोटो मैंने नहीं लगवानी तो उसकी 100 रुपे फीस गूर्मेंट रखी गई है जो वहीं ली जाती है से अलावा और ज्यादा फीस नहीं ली वज़े से शाम पाँच वज़ तक खुला रहता है यह सेंटर जी सों बार से लेकि शुकर बार तक खुला रहता है शनी एदवार की छुटी होती है अधार कार्ड यह एक UID AI साइट है उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हो और गवर्मेंट की तरफ से बाइपोस्ट भी आता है यह अधार कार्ड बाइपोस्ट थोड़ा समय लग जाता है जैदि व्यक्ति को जल्दी चाहिए तो वो उनकी साइट से जाके यह अधार को पी नि स्थापित इस अधार कार्ड जैंटर पर आग करकर वा सकते हैं प्रधम तहलका के लिए तोहाना से नवल सिंग की रिपोर्ट